असलाम अलेकूम मैं हुतम किनत करीम और हुवारे साथ मौजूद है नजम सेथी असलाम अलेकूम आज जिन टॉपिक्स पे हम गुफ्तुगू करेंगे उनमें शामिल हैं लेफटिनेंट जेनरल रिटाइड आसिम सलीम बाजवा के खांदान के गैरमुई की असासे निया नवाज शेरीफ के जेरे समात मुकदमात में पेशरफ्त opposition का all parties conference बुलाने का फैसला और कराची की ताजा तरीन सूरत है सेटी साथ 27 अगस्त को senior सहाफी एमद नुरानी की एक पहकिकाती रिपोर्ट एक website है facts focus उस पे पब्रिश हुई जिसमें जैनल साब के जो खांदान है उनके गैरमुल्की असासों के बारे में कुछ इनकिशाफाद किये गए अब जैनल साब सीपैक के चेमें भी है और साथ ही साथ मौावने खसूसी हैं वजीर आजम के बराए अतलाद और नश्रियाद तो उसमें आप मुझे बताएं ज जा ऐसी तहल का खेज बात थी जिसके बाद इतना शोर मच गया तो मेरे पहले तासुरात तो यह थे कि यह मामला जो है ना यह मकाफात है अमल का मामला है वो कैसे जैनल साब एक अन्नोन कौंटिटी नहीं थे देखिए बहुत सारे बहुत से जैनल्स आते हैं बहुत से जैन इसको और भी बहुत बड़ा कर दिया मगर जब इन्हों यह काम करने लगे तो दो चीजें स्टैंड आउट की एक तो यह थी के इन्होंने थैंक वी जर्नल रहील शरीफ का एक ब्रैंड बनाया क्योंके हर रोज फरंट पेज पे आता था अब इस जर्नलिस्स हमें यह इस ब मगर और दूसरी चीज इस ब्रैंड के बारे में यह थी के जर्नल रहील शरीफ साब के बारे में दो और इश्यूस थे जो के मीडिया में हम लोगों को पसंदनी आये और जाहर है कुछ जमेदारी फिर जर्नल आसम बाजवा की थी उसमें एक तो यह था कि यह ब्रैंड ने धर्ना को सपोर्ट किया इमरानग घ्रना जर्रीफ ने सपोर्ट किया उसका मकसद दो थे एक ये के एक सेंशन ले ली जाए अगर एक सेंशन नहीं मिलती तो नौशी साहिक भी चुटी किराए जाए जाए और एसी हुआ नहीं मगर कोशिच गे इन उन्हें वो उस ब्रैंड को समझे आप उसके बर डेंट शेंट लग गए थे कुछ दाख शाग लग गए थे और जाते वकत वो ब्रैंड और भी खराब हो गया को कि आपको याद होगा उस वकत जब जब जर्रल रेल शरीफ गए हैं यहां से रिटायर होके तो फिर बहुत सी कहनिया आ वहां से भी फिर वाटसाइप ग्रूप और प्राइवेट कानवसेशन के अंदर अफ़ाएं बातें मीडिया में नहीं आई बिकाज इल्जामात इल्जामात ही होते हैं और उसमें वजन भी शायद नहीं था मगर बातें चली और यह ऐसे वाटसाइप ग्रूप से जिसमें आर्मी के रिटाइड लोग भी थे तो वहां भी यह बातें चलती थी अब क्या बातें तो यह रहने देना उस बात को मगर मैं आपको कह रहा हूँ कि यह जब यह सदन कमांड भी चले गए तो यह आउट ऑफ द लाइम लाइम लाइट नहीं हुए इन वन सेंस और अनादर कि मुझे पता है चार पहले भी आठ नौ जेनरल्स को रिटायर किया गया है मेजर जेनरल से में एक दूर लेफ्टन जेनरल भी थे वर वेरिस रीजन्स कोई और उनको क्वाइट ली बुला के इजाम बता दिये जाते हैं आपने यह किया यह किया चलिए फारग हो जाए जो फारग के अंदर अकाउंटी बिलीटी है यह मगर इंटर्नल अकाउंटी बिलीटी है जूनियस की और पबिलिक में यह थे गडिया आनने ही आनलाइक कि पॉलिटेशन सेक्रड़ आउट है यह जो सफाई कि में निन एक फ़्या आएं यह ऐसे नहीं इनको उन्होंने रिटार्मेंट के बाद सिपक का अथारिटी लगा दिया अच्छा वहां भी जब एक नया ओर्डनस आया इनको प्रिटेक करने के लिए तो लोगोंने बहुत सी बाते की वो फिर बात बात करते हैं उसके बाद ये पता चला कि ये आ गए हैं यहां इमरान खा साथ के पाद स्पेशल असिस्टेंट तो जाहरा है इनका इंफ्लूंस बढ़ता जा रहा था और जाहरा है इनकी करीबी रिष्टे होंगे हाई कमांड के साथ जो के इनको ट्रस्ट करते थे कि सिपक को भी वो चलाएं और इधर इमरान खान साथ की कैबिनेट में भी बैठ और यहां भी गाइडन्स करें आफ्टर ओल सेडेक्टर्स फरिष्टे होनाने हर जगा पे होते हैं मगर साथ साथ इसके फिर एक चीज़ और चल रही थी जो कि अभी तक खत्म नहीं हुई वो यह थी कि लोग भूले नहीं है ना कि नवाजशी साब को एक एकामा की उपर ट हज़ात निकालने की कोशिश की जा रही है मैं नहीं कह रहा है यह बार काउंसल कह रही है वुकला हज़ात कह रहा है आपके अवाम यह कह रही है मीडिया भी यही कह रहा है अगर खुल के नहीं लिखते तो प्राइविट कांवरसेशन्स में यह बाते चल रही हैं तो अगर यह चीज हे अगर आप करेंगे या आप उनकी हिमायत करेंगे. तो यह दारा. ऐसी चीजहों की हिमायत करेंगे. जियाटीज बनेंगी. तो फिर आप अपने आपको अपन कर रहे ना. अगर आप एक रव्या एक रिवाच बना देते हैं के जी money trail money trail money trail money trail स्यास्टदानों के गले डाल देते हैं जजिस के गले भी डालनी शुरू कर दिया आपने मीडिया की उपर भी किसी वक्त हो सकता है money trail money trail वो शकील रिवान साथ के साथ तो होई गया ना तो बचा कौम तो ये तो होना ही था गूम फिर के ये घरी आना ही था और ये बदकिस्मत ही है बाजवा साथ की के ये इनकी उपर यहां से शुरू हुआ अच्छा वो होता भी ये है कि किसी सर्विंग की उपर तो वैसे हिम्मत नहीं पड़ती कि बात की जाया और वैसे भी बैने जैसे का बातें दबाई जाती है इनका जो समय जैसे कहते हैं एकिलीज हील या इनकी जो कमजोरी थी इनके केस में वो यही थी कि सारी फैमिली बाहर है पाकिस्तान से और ये कुछ छुपी भी बात नहीं थी ही खुद तसलीम करते थे प्राइविट कान्वेसेशन से और बड़े कुछ चुपाने वाली बात भी नहीं थी और जाहर अगर बाहर थे इनके साहिबजादे भी बाहर थे इनके भाहीं भी बाहर थे तो इतना तो सबको पता था तो जब ये स्टोरी अब आपने का कि कि इसमें क्या सेंसेशनल बात थी तो मैंने आपको बताया ना कि एक ऐसा महौल बना वा था इनके बारे में और जब वो फटा मुरानी साब ने ये कहानी लगा दी तो फिर तो ये था कि सोशल मीडिया ने तो फटना ही था उसके उपर काजी फाइजीजा का इंतकाम लिया नवाज शरीव का इंतकाम लिया शकील और रह्मान का इंतकाम लिया और भी बहुत से इंतकाम लिये को कि लोग उठाए जाते हैं लोग गाइब हो जाते हैं तो ये सारा ये वो मसला है या मामला ये वो है एक तो ये इसके तो ये बचा ताबिक ये lower middle class family है और अब ये multi millionaire family बन गई है और अगर इन चीजों को जोड़ा जाए उन चीजों के साथ जिसका शुरू में ने आवाला दिया कि जब ये sudden command में थे तो क्या अफवाएं what's app group के अंदर क्या बाते चलती थी तो अगर उसके साथ आप ये लगाएं और बहुत से साफियों को इस बात से को पता है कि यार ये चीजे पहले भी चलती रही है sudden command can be a very lucrative position can be अभी और भी generals थे वहाँ कभी कुछ हमने नहीं सुना उनके बारे में के ऐसे हुआ ऐसी हुआ यहाँ बाते चलती थी तो मैं यह कह रहा हूँ आप से कही आप ने पूछा क्या इसमें ऐसी चीज़ थी जिसके साथ सारे हम ज़ाग उठे या खड़े हो गए या कान खड़े हो गए हमारे यही था एक तो इनकी अपनी बैकड़राउंड एक इनकी जो कारकरदगी रही है डी जी आएस पिया फिर इन सुदन कमांड ऊपर से फिर आपने इनको इतने बड़े होदे पर फैंक दिया सिपक के उपर और उस बैकड़राउंड के अंदर और सिपक ऐस यू झूओ इस billion dollars की investment आ रही है और बहुत बड़े contracts दिये जा रहे हैं तो उसके अंदर और Chinese contracts है वो disclose भी नहीं किये जाते हैं चुपाया जाते हैं और आज भी चुपाया जा रहे हैं और तो मैं यह समझता हूँ कि यह सारी वज़ा थे यह स्टोरी जो थी इसको जब यह आई तो सब खड़े होके सब ने इसको का कि इसमें कुछ ने कुछ है और इसी लिए फिर इतना गुसा भी हवाम में आया और सोचल मीडिया भी दिल्चस बात ह być मीडिया में यह बार डिसक desperate नहीं हो पाई उसकी बादी सिम्पल सिया हो कर नहीं सकते हमें ही मीडिया तो इसलिए सब को कह दिया था किसी की हिम्मत नहीं थी कि यह बात करते अभी आप देख लीठे ठे कि अहम सब चुपकर के बैठे रहे हैं जब जनरल साब ने अपना रिबटल दिया है तो फिर लोगों ने यही किया है ना कि रिबटल को ले के पूरी कानी बाहर ले आए हैं अगर रिबटल ना देते तो चुप करके बैठे रहते पिर भी अब उन्हें रिबटल दिया तो रिबटल जब दिया है तो पिर आ तो इसलिए लोगों ने कहा कि अभी तो उन्होंने डिक्लेयर किये अभी उसमें ये वो नहीं है जो ये नुरानी की स्टोरी में थे अब मुझे बताएं कि जिस दिन ये स्टोरी आई है उसी दिन बाजवा साब का एक ट्वीट आया था जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो स्टोरी है एक नामालूम साइट है वेब साइट है और उस पे एक बद्धनियती पे मबनी प्रॉपगेंडा मेरे खिलाफ किया जा रहा है उनके बेटे ने भी कुछ इसी किसम की ट्वीट की और उसके बाद एक सोशल मीडिया पे हमें दो भी आनिये सामने नजर आए कि एक कह रहे थे कि ये सीपैक क्यूंकि उसके खिलाफ कोई साजश है कोई इंडिया की तरफ से कोई इंडिया का भी कोई एक वीडियो था उसे बेले जुलाए के महीने. उन्होंने कहा कि सारा एक सारी साज़श है है. हमारी अधारों को बजनाय करने की और सी पेक को टांगे 이ट करने की दूसीं तर्फ का बियानिया ये था के नहीं जी इतसाब है तो फिर सब के लिए हैं और कोई इसमें सब बस्गराबर है. तो आप इन दो बियानियों को कैसे देखते हैं? अगर बात ही है कि अगर सिपक को डिस्टॉई करना है जो कि इसमें कोई शकी नहीं है कि इंडिया अमेरिका और अर्टी सिपक. अगर बात ही है कि नवाश श्रीज साहब ने सिपक मनाया था ना? अगर बात आगे बढ़ाई उसको पका किया, सिमेंट में डाला, मामला शुरू किया, ये नवाश श्रीज साहब ने का अगर जब हमारे फरिष्टे नवाश श्रीज साहब को इंडियन एजेंट केलवा रहे थे, तो ये सोचा नहीं कि इन्हों नहीं तो सारा सिपक किया, तो किस किस मूँ के साथ उनने नवाश श्रीज साहब के कोई ये लगाया, और उनके मीडिया के अंदर जो दोस्त, ये ही चल रही थी, बियानिया ये ही था ना, कि ये हिंदुस्तान, मुदी का जो यार है, घदा है, ऐसी है, तो अब सिपक बनाने वाले को, ये सिपक लाने करेंगे, ये बिलकुल सवासर घलत है, सिपक के अंदर बड़े मसले हैं, मगर सिपक हमारे फाइदे में है, और एक स्ट्रटीजिक डाइमेंशन भी है उसका, और हिंदुस्तान के भी अपने इश्यूस है, मगर ये बिलकुल घलत बात है, कि ये एक सिपक के खिलाफ नहीं है, ये जैसे मैंने आप से कहा, जो लोगों ने ये एकामे शुरू किये, जिन लोगों ने जे आई टी शुरू की, जिन लोगों ने मनी ट्रेल्स की बात की, जिन लोगों ने का, असासे दखाई है, जिन लोगों ने का, एफ वी आर में जाई है, रसीदे निकालें, जिस लोगे निकार, 40 साल पुरानी रिसीदे निकाले, जब आप ये इस किसम की चीजें करेंगे किसी के साथ, तो फिर ये घूम फिरके किसी वक्त आपके दरवाजे के सामने भी आएंगी, तो ये उसी किसम का सिल्फला है, क्योंकि बहुत से लोग है, वो समझते हैं, कि नव वोटे वोटे रहे, उसके एक्सरियत इनके पास है, वो और बात है, हुकूबत किसी और ने बनाई हुए, मगर एक्सरियत वोटें की, डबल दी अमाउंट पीपल, प्रोब, पीपल्स पाटी और नून लीग, तो इसलिए मैं ये समयता हूं के, ये सोचना चाहिए था इनक और ये अब सुरत हार यहां आ गई है, अचा जी अब ये स्टोरी के 27 अगस्त को ये एमन उरानी की स्टोरी आई, उसके बाद हम ये सुनते रहे, वक्तन फवक्तन के जेनरल बाजवा साहब, आसिम सलीम बाजवा साहब, ये बहुत जल्द एक प्रेस कॉंफरेंस करेंगे, जिसके अंदर वो एक बज़ाहत पेश करेंगे, लेकिन फिर वो प्रेस कॉंफरेंस तो नहीं हुई, मगर कल उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी की है, जिसके अंदर उन्होंने पॉइंट वाइस, उन्होंने कहा है कि ये नुरानी साहब ने इलजामात लगाए हैं, और हक से उन्होंने हकाइक अपनी तरफ से सामने लेकिया हैं, वो कितने इत्मनान बख्ष हैं? नहीं, बिलकुल इत्मनान बख्ष नहीं है, बहुत से उसके अंदर होल्स हैं, जिसको जब आप वहर से उसको देखें, और बहुत से सवाल बनते हैं, पतानी कल क्या हुआ, एक प्र से उसको जाइन पर तुन्होंने तुन्होंने तुस जवाब गिया? यहा, मगर वो तसली वाला जवाब नहीं था, बहुत से सवाल है, मतलब मैं आप कहां जाऊं एक एक करके मेरा यह जवाब नहीं है, यह किसी और का जवाब है, यह फुरेंसिक अनैलिसिस है, यह वो कि असको अधिया कि कोई बहरुनी मुल्क में कोई जवाब नहीं है, और अब जब जवाब निकली है धेर सारी, तो कहते है एक तो धेर सारी नहीं है, वो थोड़ी सी है, दूसरा कहते है कि वो भी उन्होंने तौफे के तोर पे बेटों को दे दी है, पहली जून को उसमें स और पहले बीस दिन पहले ही उन्होंने यह सब कुछ कर लिया था, इसलिए मैंने बन लिखा नहीं है, अब यह भी इसकी भी तो evidence नहीं मिली, तो कह रहे हैं ऐसी बात, दूसी बात ही है कि खुद कहते हैं कि कारवार जो global company का है, वो 70 million dollar के करीब है, और कहते हैं जी कि इनकी अगर वो 20,000 dollar की investment थी तो वो 70 million dollar जब बने हैं, तो जब यह investment हुई थी तो यह 20% थी total investment की, कहते हैं 30,000 dollar की total investment थी company के अंदर, उसके अंदर कोई 20,000 इनकी area की थी, जोने समझे 20-25% इनका share, अब 70 million का 20-25% share तो डेर सारा बनता है, वो कहां गया, वो इनको मिला नहीं या उन् प्रूफ होगा, या US income tax returns में होगा, या उन्होंने कहीं पैसे पाक किये होंगे, या किसी account में चले गए होंगे, या gift कर दिया होगा, जो कहते हैं, मैंने gift कर दिया, तो उसके सारा record होगा तो बात यह है कि जब तक यह सारी money trail आएगी नहीं, उसक तक यह बात बंद नहीं हो आते हैं, वो खुद कह रहे हैं कि यार कमाल की बात है, कि अगर सारा पाकिस्तानी अगर ऐसी हों, कि सतर अजार डॉलर से साथ 70 million डॉलर बन जाएं, दस साल के अंदर, तो और कैच चाहिए आपको, तो मैं यह समझता हूँ कि बाते तो भी बहुत सी हैं, आइस्ता इस्ता न निकाल दे, मगर अगर दुश्मन भी निकालते हैं, तो इसके यह मतलब यह वलत है, अगर को डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं, तो कैसे डिफेंट करेंगे, तो मैं यह समझता हूँ, यह बात अभी खतम नहीं हुई है, अच्छा, अभी आप कह रहे हैं कि आपको जो इनकी तरदीद आई है, वो इतनी इत्मनान बक्ष नी लगी, तो कल इन्हों ने आज़िम बाजवा साहब ने यह ऐलान किया, कि बतौर मशीर खुसी, मौावन खुसी वजीर आजम के, वो इस्तीफा दे रहे हैं इस उहदे से, आज हमने यह खबर सुनी, कि जब वो वजीर आजम को स्टीफा देने गए हैं, तो वजीर आजम ने स्टीफा लेने से इंकार कर दिया है, और उन्हों ने काया कि जो आपने वजाहत पेश की है, वो इत्मनान बक्ष है, मैं मुतमईन हूँ, तो आप अपना काम इसी तरह जारी रखी, तो बताएं यह कल स्टीफे की बात किया कि हाँ यह इसको समालना मुश्कल हो जाएगा, और बाजवा साब को कहा जाए कि आप रिजाइन कर दे, SAC, SAPM से, Cabinet से रिजाइन कर दे, जब आप सिपक में रहेंगे, वहा कुछ नहीं होना, यहाँ प्रॉब्लम रहते हैं साथ, पॉलिटिक्स है ना, that is out of politics, फोकस नह नहीं है वहाँ, यही तो उनको डिकलेयर भी करने पड़े, अपने असाइसे हैं, इसलिए करना पड़ाना तो वहीं से प्रॉब्लम फिर होगी, तो बेतर है यहाँ से तो निकलो, यह फैसला हो चुका था, यह आप यह छोड़े, और प्राइम मेस्टर साब यहाँ ठीक है, अब यह इंटिव्यू जो हो रही थी, यह दस ग्यारा मजे रात को हो रही थी, मेरी इतला के मताबिक, मेरी इतला के मताबिक, उस से पहले फैसला हो चुका था कि यह रिजाइन करेंगे, और यह अगले दिन जाके इनोंने करना था, मगर मेरी इतला के मताबिक, उस रात को, इनकी announcement से पहले और शायद इनको पता भी नहीं था मेरा ये कुछ लोग, senior लोग प्राइमिनिस्टर साब को जाके मिले कुछ फरिश्टे मिले और वहां क्या बात हुई वो बात तो मुझे पता नहीं है मगर उसका जो result निकला है उस बात का वो यही है कि आज प्राइमिनिस्टर साब ने इनकी resignation reject कर दी और काया नहीं आप रहें यहां तो अब क्या हुआ कि पहले फरिश्टों ने का जी आप जाएए इधर से तो resign करें वहां रहें कि यहां से भी resign करना और प्राइमिनिस्टर कुरा मत लें कर दी आप यहे जी आ कि मैं करने जा रहूं मेंक्र को प्रामिनिस्टर के मैं नहीं लेना प्राइमिनिस्ट को कहने गए थे कि यह लिए इनके पहले यह फैसला हो चुक थे ले लए तो क्या हुआ? मेरा ख्याल है कि सोशल मीडिया वो मॉनिटरिंग ये हो रही थी. सोशल मीडिया के अंदर दो बाते निकली ना. एक तो ये कि जैसे आपने मुझे पूछा कि क्या मैं मुतमईन हूँ कि इन्होंने जो जवाब दिया मैंने का नहीं बहुत से सवाल अभी भी र हुई ना. और senior and anchors नहीं ये बात की. कि ये कह रहे हैं कि इन्होंने से पीम से रिजाइन करना है. क्यों? अगर आपने क्यों गलत काम नहीं किया तो रिजाइन क्यों करना है? आपने रिबर्टल दे दिया है. अब इसके बाद रिजाइन करना है? इसका बदबद डाल में का है तो फिर अगर यहां रिजाइन करें तो वहां से भी करें. तो यह दोनों चीज़ें चलनी शुरू हो गया. और प्रेशर बिल्ड़ अप होना शुरू हो गया. अब मेरा ख्याल है कि उसके बाद फरिश्टों ने सोचा यार यह तो गर्बड होगी. हमारा ख्याल है यह मा अगर यह मत रहना करें को चलना करना है तो यह तो पहों बाद में करें इसह नहीं से फिछा हरे हैं तो सब्सक्राइने से भी और अपने ऑगजा मुझा रहा नहीं तो यह पिर इसंतर हमद गफा करनja ये मुझे पता है कि कल शाम को और भी मुलाकाते हुई है, कुछ लोग गएं और ये उस वकत ये अबाउट टर्न ये ये यू टर्न हुआ है अन डिस इस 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 इसू और मेरा खायल है ये बाज़ा साब को भी बाद में इतला की गई, कि भी ये है अब निया इस तरीके से चल तो ये अब स्टोरी भी आ गई, उसकी वजाहर भी आ गई, इस्तीफा भी कबूल नहीं हुआ, तो क्या मुझे बताएं ये मामला यहां खतम हो जाएगा, क्योंकि जब ये स्टोरी आई थी तब भी इलेक्रानिक मीडिया और प्रिंट मीडिया ने इसको कवर ने किया था, तो अगर इसको मामले को खतम करना उनकी तरह मुझकिल तो नहीं होगा, एक सोचल मीडिया ही तंग करेगा, वरना क्या मामला यहां अब, देखिए अगर जैनल साब रिजाइन कर देते हैं, फ्रम सिपक और यहां से भी, चिप करके फेड हो जाती है, ये मामला यहां ही खतम होगे जी, resignation होगे, खतम होगी बार, मगर क्यूंकि अब वो नहीं हुआ तो यह चलेगी अब, अब जिन लोगों ने यह story निकाली है, एहमेद नुरानी है, और लोग भी होंगे इसमें, जो लोग inquiry कर रहा हैं, वो तो अब जैसे कहते हैं लिल शापंद है, नाइवस, वो त क्योंकि यह मामले में फैसला यह हुआ है कि इसको अब आपने lid डालके बंद करना है, तो resistance इसके उपर आएगी, और और लोग भी, उनके उपर भी आनी बाते शुरू हो जाएगी, और मैं, क्योंकि तेखिए ना, लोग comparison करते हैं, मैंने कहा आप से मकाफातِ अमल, मैं आप क्या रहा हूँ, अब क्या होगा, अब जनल क्यानी की जो प्रॉपर्टी जो अंदर या कहीं और हैं, लोग उसके पीछे जाएगी, और फिर जनल मुशरफ की जो पहले चीज़े थी, वो फिर से दुर आई जाएगी, और नहीं चीज़े निकाले जाएगी, और पिर मैं बिकोज ये मामला आगे चलेगा, और जब चलेगा तो और लोग भी इसके गेरे में आएंगे, और अनफॉर्टन, अनफॉर्टन, रिटार्ड जेनरल्स आएंगे, रिटार्ड आर्मी चीफ आएंगे, ये मुल्क के लिए अच्छी बात नहीं है, ये हमारी फॉज के लिए अच्छी बात नहीं है, उसकी लीडर्शिप के लिए अच्छी बात नहीं है, और रेड़ी, क्योंकि इस हकूमत की, सियासी हकूमत की कारकरदगी इतनी बुरी है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये, इस नॉट गोग गुड, और ये और कॉंट्रोवर्शिय बनेगी, देकि न अल्रेडी तमकिनत, सिच्वेशन ये है के, क्रिटिसिजम तो शुरू होगी है ना, बुजदार साब की उपर, खान साब की उपर खुद, कारकरदगी की उपर, तो ये चीज़ तो चल रही है, और दिन रात खान साब ये कहते हैं, जी मैं तो यहां हूँ, मेरे सेलेक्टर् का गंदा नहीं हो रहा है, वो सियासत दान है, नाम कहीं और गंदे हो रहे है, और अधारे जो हैं, वो कांट्रिवर्शल बनते जा रहे हैं, बिकास वो इतने वन्साइडिट हो गए है, जैसे नैब का, आपने देख लिये है, कितना बदनام हो गया है नैब, हो गया है ना, और चेमिन साब भी नैप के जो हैं, उनके उपर भी वड़ा प्रेशर है। और लोगों को, उनके उसास है इस बात करने। और यहां भी इस किसम की बात चल पड़ी है। अब देखिए, दो बाते होती हैं। एक तो यह के जब तनकीद होती है तो वो बाहर आ जाती है, एक ही होती है तनकीद अंदर ही रहती है, यह अंदर बाहर निकलने नहीं दिया जाता है। अब बात है तनकीद तनकीद है ना, एसास तो एसास है ना, वो आज नहीं, कल-कल नहीं परसु बाहर निकलेगा, फटेगा वो, तो यही सोचना के जी हमने रोक दिया है, हमने लिड डाल दिया है, हमने मू बंद कर दिया है, इन सब के, गायब कर देते हैं लोगों को, धंकी कब तक आप चीख करेंगे, और ये कब तक छुपेगा ये बाते, दिलों में तो रह जाती है ना, पबलिक के अंदर, के यहां यह हो रहा, यहां, यह हो रहा, यहां, और मैं यह समझता हूं के, हमारे एदारों के अंदर भी अभी अभी अहसास होना शुरू हो गया, के यार हम क्यों गंदे हो रहे हैं, हमारे तो नियत इतनी अच्छी थी, हम तो मुल्क के लिए अच्छी काम करना चाह रहे हैं, हम हुए बलवतन लोग हैं, हम करप नहीं हैं, हम honest हैं, हम professionals हैं, we are patriots, और हो यह रहा कि हम बद्लाम होना शुरू हो गया, हमारा है, अदारा जो है, वो रियासत के अधारों को बचाना चाहिए, उनको neutral रखना चाहिए, वो खराब नहीं होने चाहिए, उनको सियासी, देखिए, वो कहते हैं कि जब आप मजब को और सियासत को जोड़ते हैं, मजब तो pure चीज है, सियासत pure नहीं है, वहाँ गंद भी है, तो मजब खराब होता है तो उसके बतनाग लग जाते हैं स्वार्श निहीं होता है इसलिए मज़भ और स्यास्त को लाग रखना चाहिए प्यूर चीज fifa चीज को इंप्योर के साथ मिलाना ने चाहिए अब हमारे रियास्त के कुछ इदारे हैं जैसे मारी इफाज है प्योर रजारा है جب وہ इस قسم की स्यासरा से साथ मुलबस हो जाते हैं या मिल जाते हैं या उसको प्रॉप आप करते हैं तो वो खराम खु掋 हो जाती है जो पहले खराम है उनको कोई फरक नी बड़ता उ तो फिर ड्राइग लीड होके पिर आजाते हैं भी ड्राइगलीन होगे आ जाते हैं, आप तो चले जाते हैं, कियानी साथ चले गए, मुशरफ साथ चले गए, जैनल जयाज चले गए, ऐसे ही है ना, कोई भूला उनको, नहीं, अभी तक बाते चलती हैं उनकी, पूरी-पूरी किताबे लिखी जा रही हैं, और कोई उनके य यह डूंड रहा हो दर कोई, यह डूंड रहा हो दर कोई, आप जैनल जयाज के बारे में, आप हर बात कह सकते हैं, मगर उनके उपर कभी करॉप्शन के उसके चार्जिस नहीं लगेते, कभी नहीं, छोटे दो घर ले लिए, वो जो नॉर्मली जब एक आर्मी चीफ रिटा लेके आएं, तो फिर आपका ख्याल है कि यह गूम फिर के आपके पास नहीं आएगी किसी स्टेश पर, आएगी, तो मैं जाते जाते बस यह कहना चाहरा हूँ कि यह मामला खटम नहीं हुआ, और हाँ, यह भी मैं कह दूँ, अब प्रेशर आएगा में स्ट्रीम मीडिया के कि आपने बस इस बात को आगे नहीं डिसकस करना, यह आएगा, और सोशल मीडिया को तो रोकती सकते, और सोशल मीडिया चलेगा, वाटसैप ग्रूप्स चलेंगे, बदनामी होगी, अमाम के दिलों के अंदर जहर पहलेगी, इसमें कोई शक नहीं है, यह तो बहुत ही अफ हमारी इफाज़त के लिए हैं, हम इनको बेहत प्यार करते हैं, इनकी हमेशा तरीफ हैं करते हैं, मगर अगर यह इस किसम की सियासत के अंदर और ऐसे लोगों के साथ यह मिल जाएंगे, उनको प्रोटेक्ट करेंगे तो फिर अनफॉर्शनेटली भी यह होगा, होगा यह ब कि हूँ कि अभी एक इतसाब अदालत ने मिया नवाज शरीफ के नाकाबल जमानत वारंट जारी किये हैं, और लंडन हाई कमिशन को उन्होंने कहा है कि वो नोटिस दिया जाए उनको नवाज शरीफ साब को लंडन में, और यह वो ही केस है, जिसमें मीर शिकील उर्मान अलॉट्मेंट, जमीन की अलॉट्मेंट का है वो केस, और साथ ही साथ इसलामबाद हाई कोट में जो इनकी अपीर चल रही थी, उसमें भी एक जहां मर्यम नवाज भी गई है, उसमें कोट में, वहां भी यही बात चल रही है कि जी, हम क्यों ना उनको मफरूर डिकलेर करे नवाज शिरीग को, और अगर मफरूर वो डिकलेर हो जाते हैं, तो फिर उनके साथ क्या होगा, और उनको वापस आके सरंडर करें, 10 स्थम्बर को उनकी अगली तारीख लग गया, उनके 9 स्थम्बर तक आके अपने आपको पेश करें, सरंडर करें अदालत के सामने, मर्यम नवाज शिरीग को पास, क्या आप्शन्स? जो नवाज भी साब उठके यहाँ आजाए ना तो यह गर्वर्मन को पसूरी बढ़ जाएगी, क्या आप क्या किया जाएगी, यह भी मैने डिस्कॉस किया है, तो अब बात यह है कि यह वही सिलसला चल रहा है, अब अब अदालत उनको यह कह दिया है, क्या आपको अप्सक अगर इनके हमें होती है तो मसाला हो गया, अगरूस होती है तो अपील कि अपील में जाएग बेजाएगे, दो तीन मेने ते खिच जाएगी, त्शींड़ देन मेने खिच जाएगी, तो थीन मेने खिच जाएग होगी, यह उन्या आपनाए आपSक्स Спا ninja रहा हूं तो यह क कुछ ने कुछ ना कर भी टाइम इतना नहीं दिया जा सकता या आप जिस तरीके से मुल्क चलाया जा रहा यह जल्म हो रहा है तो अब बात ये कि मिया सब मेरा ख्याल है कि यह इनतजार कर रहे हैं कि हालाथ यहां ऐसे बदलें कि उनका वापसाना मुनासिब हो और वो आके को होगा नहीं तो उसे बेतर है कि आप लंडर नहीं बैठे रहें पर अब मियाँ साभी जो सोच है जो मुझे समझ आ रही है वो यह है कि या तो आवाम खड़ी हो जाए तो मैं आ जाता हूं आवाम तो खड़ी नहीं हो रही है अब आवाम पिसी भी आवाम बैचारी अगर कोई कि कहड़े होते हैं तो वो अमीर लोग खड़े हो जाते हैं जैसे कराची में वो ब्र detas हो एक वो लोगा आके शोरवोर्ड डाला हो और लड़े हैं वो गरी वाम तो वैसई पीसी महावे पिसी प्लैनिंग नहीं होती उसकी, जैसे टुनिसेय में हुआ था, एक रेडी वाला अरब स्प्रिंग जहां से शुरुआ एक रेडी वाले ने अपने आपको आग लगा जी और फट गया सारा कुछ, तो यहां भी हो सकता, किसी स्टेज़ भी, मगर अभी हुआ नहीं, तो शायद म ही दीवारों को एक और धक्का दो, अगर दीवारे गिरने लगी तो मिया सब आ जाएंगे एक धक्का लगाने के लिए, मगर सवाल ये है कि क्या वो आ के गिर, दीवारों को गिराने की महिम चलाएंगे, मेरा ख्याल है वो अभी वक्त नहीं आया, अभी अटलीस यह सोच न हैंगे, दो मेने के बाद के जी वो टाइम खतम हो गया उनकी करन की मिया साब, तो मिया साब को ये सवाल का जवाब देना पड़ेगा, या आज या कल या परसूं, अगर आज और कल और परसूं के दरमयान अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाती है, तो शायद वो वापस भी आ ज कुट में नहीं तो कहते हैं उलेक्शन हो, इनको फारग करें, या हम फारग कर देते हैं आप, हमें ना गृफ्तार करें, जेलों में मैं डालें, थाव हमारे से अपार्ग कर देंगें, तो अब बात यह, कि कोई म ü'll चलाने की कुछ करतें तो तीस लोगों को जेलों में डाल देंगे, कैसे वो जूरूरत ही नहीं है, आज केस बनाया, F.I.R. बनाया, पकड़ के ले गए, फिर आप दो महीने के लिए तो आपको कोई आपको मिलने के लिए त्यार नहीं होगा, जिस किसम के ये वीडियो और इस चीज़ चलती रहती है, वैसे सुनने में आ रहा है कि बड़ी गृफतारियां होने जा रही है, वो इसी लिए नहीं कुछ नहीं होगा, अगर आपजिशन सीरियस है, कोई मुहिम चलाने में तो गृ नहीं हो रहा, और आपको पता ही है के, और अब एक्सकॉंडर डेक्लेयर भी हो जाते हैं, तो फिर अपील में चले जाएंगे, उस्टे मिल जाएगी फॉर टाइम बिंग, के जी ये चीज़े ये वकील हैंडल कर लेंगे इसको, और मैं आखरी बात आपको ये कह दूं कि मि बना दिया है, आपने उनको डेथ सेल में डाल दिया है, तो अप्सकॉंडर तो कुछ भी चीज नहीं है, और तो अप्सकॉंडर, वो केर्स, दस साल वो जिलावतन थे, सुप्रीम कोड ने वो आउट कर दिया था, कन्विक्ट कर दिया था, हाई जैकिंग किया आपने, हो गए, रिवियू देखने के लिए, कोई कानून में ऐसी हैसी नहीं है, गुझाइश, कि जी दस साल के बाद आप एक रिवियू उपील हो जाए, और वो एकसेप्ट हो जाए, और फिर सुडने के लिए एकसेप्ट हो जाए, और उसके बाद जैज्विट भी आपके हाँ जाए, जी अख मघर सब्क में हर चीज होती है, देख मोगो कहते हैं आइन कहा है, जो सुbonरीम कोट कहते है, पिया है जो चीफ सेस्थिस कहते हैं, तो अब यहीं बात यहाँ आप ने देखा कैसे जहां के चीफ जसीजस, खोसा साब को भी आपने देख लिए हम बड़ीज़त करते थे मगर जिस दिन उनों ने ये उकामा और ये डेफिनिशन आफ एसेट और इंकम किया तो हम सोचों में पड़ गए यार ये ये तो इंतकाम है ये कानून तो नहीं और जो साकिम नसार साब करते रह गए वो भी हम प ऐसे चलती हैं जब हवा बदलती है तो इस चीजे ऐसे भी हो जाती है तो मिया साब इंतजार में है या दास साल पहले भी कटे रहे देख लबाँगे ये सारी चीजे चलती है वो कहते हैं अंगरेजी का मावरा है तुमकरना दे बेस्ट लेड प्लान्स वो फारग हो से ते तो आप इनसान प्लानिंग करता है और गॉड डिस्पोसे लाग फिर फैसला करता है कि तुमारे प्लान्स जो है ऐसे कि अग्या प्लान आप तो ये क्या होगा आगे अभी मेरा खाल है गेम आउन है अचा आप कह रहे हैं कि मिया नवाज श्रीफ अभी इंतजार कर रहे है क तो तो करता है करने को ड़र भी लगता है डर इसलिए लगता है कि मेरा ख्याल है, कॉंशिंस क्लियर नहीं है, जो इल्जाम जो लगे वे है जर्दारी साब के उपर, और शवासरी साब के उपर, छोटे बोटे इल्जाम तो नहीं है, इल्जाम तो बहुत संगीन है, वो और बात है, वजन है या नहीं है, वो तो पता चलेगा बाद में, डिफेंस जब आएगी, मगर वो प्रेशर तो है न, इसी तरीके के साथ मुलाना पर उपर कुछ नहीं है, मुलाना तो कब से कह रहे हैं कि शुरू करो, शुरू करो, शुरू करो, मगर उस वकद मिया साथ पाकिस्तान में थे, शवाज शरीफ साहब का ख्य जो हैं, जब हम हैं तो क्या हम हैं, खादम है, खादम है आला है न, तो वो इतिजार में बैटे हैं कि खादम है आला की उपर हाथ रखा जाए और फिर वो डिलिवरी दें, डिलिवरी तो दे सकते हैं, इसमें तो कि शक नहीं है, पंजाब में तो डिलिवरी दी है, मगर हो तो चल करके देख ला तो सहूरत मिलगी बाहर कि मरें मरीमेफ घरा अगी तो शुद तक तो कामियाब होगे नभाज शुद मुआ शुरी साहब जो है जब यहह बात आती है सड़कों को पर निकले हो भी वो कहते है यह रहे गड़बड़ हो जाएगी इसका यह मतलब है कि फिर कोई वाफस रास्ता जाने का नहीं होगा तो अब तक तो उने रास्ते खुले है उन ऑभ और और भात है कि जहां रास्ते कोल पिर इंतजार किया जारा कि हो हरकत हो वहां से, वहो नहीं रही है तो शबाशरी सपर्ण गेम में हों तो कहते है नहीं नहीं T अब तक की बात रहे रहे है, ठीक है अगर तो कहना है तो ठीक है, मगर अब क्या किया जाया आँ इसलिए मौलाना कहते है, इसलिए मोलाना कहते है और जो मैनोरिटी है वो कहती है चलो फिर जिलना पर यह जागे कोई गाल दे वैसे भी हमें क्या मिल रहा है आप टॉप लीडर्शिप की बात तरहे हैं क्योंकि अवाम तो बेसिकली मैं समझतों त्यार है यह मेरी भी है यह लोग कुछ कहते हैं जी कि मिनूनली के लिए अवाम बाहर नहीं निकलेगी अवाम किसी के लिए निकलती निकालनी पड़ती है और इम्राइन खान साब भी अगर इनके साथ फरिष्टे नहोते तो जिस त वहतताenders कमक्तले अवे समय मेशिए तो तीन चारस महीने की बात में ञें तीन तो बात है आठम 16 UH अब ये फिर छल रहा है एक माहह साल लेट हो गया मौलाना नाराज भी ते हैं यह यह एर मेरे साथ तो हाथ हो गया, मेरे साथ उन्हों ने भी आत किया, जो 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 और इतरु इन्हों ने, जो नाने साथ दे रह답 था उन्हों ने भी आत देरी और मौलाना नारास सी obedience इसे कि बिए फिर पिर नवाशरी साथा हैं मे आगे मौलाना के बहां तो काम और छे मीने के बाद अगर काम नहुआ तो आप त्यार रहे हैं, हम को इन आ उस चेंग खरा देंगे, ठीक है, यह बिलकुल, अब नूनली को ऐसे लग रहा कि शायद को लंबा ही ना प्लान होए थे, सानु लारी लपा दे के, ते अगले तिन साल भी कड़ा दें ते फिर मेरा खाल है अगले तीन मीने में नूनली को बड़े सीरियस फैसले करने पड़ेंगे, और पीपलस पार्टी को भी, और अगर यह नहीं करेंगे, तो यह मैं आपको बता दूँ, कि अगर यह तयार नहीं है कुरबानी देने के लिए, लड़ाई करने के लिए, और सड़कों सड़कों पे तो अवाम की बात है, मगर यह खुद अपनी कुरबानी देने के लिए तियार नहीं है, तो फिर यह बात जो है, इनके खिदाफ जाएगी, आखरी बात यह, देखिए, इस वकर फुरिष्टे तो बड़े कमफ़टबल बैठे है, इमरान खान भी बड़े कमफ सब्कियां देता है, destabilize करता है, फिर आप सुनते है, यार गल सुन लो, तो अगर कोई ऐसी situation ही नहीं है, तो आपकी बात क्यों क्यों सुने, चल रहा है, चलने दो, लारी लपड़े जो, लारी लपड़े जो, लारी लपड़े जो, तो यह जो स्टेटस को चल रहा है, यह आपकार देते हैं, आपकार देते हैं रहा है, यई तो लोग तो निकल आते हैं यार आप निकालने वाले हो तो लोग निकलते हैं, वगर फिर देनी पड़ती है, तो क्या वो करेंगे? तो ये फैसले मिया साहँ ने करने हैं, ये आज नहीं कल करने पड़ेंगे, अगर आप इंतजार करेंगे में कि अल्ला मिया आपको मौका देगा, ये बिलकुल हो सकता है, तो फिर आप कुदेंगे, तो ठीक है वो भी हो सकता है, मगर अभी तक तो नहीं हुआ, पता नहीं अगले चार साल वे या पात साल में भी होता है कि नहीं होता, तो यह फैसले सियासी तौर पर करने पड़ेंगे. अब देखते हैं जी मियाँ साथ क्या फैसले करते हैं और आपोजिशन कितनी कुर्बानिया देने को तयार है इस पर डिपेंड करेगा मुझे ये बताएं जो कराची की ताजातरीन सुरते हाले चीफ अवार्मी स्टाफ भी बाँ जा चुके उन्होंने वहां बड़े वहां ताजर बरादरी और बिजनसमेंट से सबसे बुला काते हैं कि फिर उसके बाँ शेबाश शरीफ साब चले गए उदर अब प्राइम मिनिस्टर ने आज जाना था मगर वह सुना एक दौरा मुलत भी होगे और कल जा रहे हैं यब इतने लोग जा रहे हैं और सुना ये भी है कि अब वफाक और सिंथ की सुभाई हुकूमत जुनसी है वो अब उन्होंने ये फैसला किया है कि जी मिलके साथ चलेंगे आपका ख्याल है जो किराची का क्राइसिस था ये एक बनेगा रास्ता कि जब कराची जहां मसले जिनके हल होंगे कुछ नहीं होगा. अब मुझे पताएं, आपी जीव कराची जाते, बिसनस्मन को क्या मिल के, क्यों मिल रहे हैं आप? या तो आप उनको मिल रहे हैं कहने, पैसे देओ, कराची के लिए, फंड बनाने लगें. पता नहीं, ऐसी बात है या नहीं है. क्या बिसनस्मन देने के लिए त्यार हैं? पैसे तो है नहीं, ना सिंद कर्माट के पास है, ना फेडल कर्माट के पास है, ना लोकल कर्माट के पास है. इसलिए तो लड़ाई जगड़े चल रहे हैं on the economy. एकॉनमी बैटी विए तो पैसे कहां से आएंगे? और जो चार पैसे आ रहे हैं, वो हमें अपनी डिफेंस के लिए भी चाहिए हैं, हमें डेट पेमेंट के लिए भी चाहिए हैं, इसलिए NFC के लिए लड़ाई जगड़े हो रहे हैं, सौ सा दो दो सो अरब रुपे के लिए लड़ाई जगड़े हो रहे हैं, सोचे इता बड़ा मुल्क और सौ सो दो सो अरब रुपए के वो लड़ा ही जगड़े हो पैसा ही नहीं है, और ऑगिनाजेशन नहीं है, कमिटमेंट नहीं है, मैं आपको बताओं, और ये मुक्स सिर बताओंगा, लंबी बात है किसी वक्त वो भी करेंगे, अभी बाते हो रह हो जाएगी, कोई कहता है कि नहीं कोई और कोई constitutional amendment कर दें, बात यह ऐसे नहीं होता, इस वक्त अगर आप कराची के जो legal status को छेडेंगे तो एक बहुत बड़ा ethnic conflict शुरू हो जाएगी, बलुटिस्तान के अंदर ethnic conflict है low level की, फाटा के अंदर फिर शुरू हो गई है, तरी के तालिबान को दुश्मन आपका सपोर्ट कर रहा है, वो फिर शुरू होगी, आज की खबर थी कि एक अफसर और दो सिपाई जो हो मारे है, शहीद होगे, तो यह जिन रात अब हर रोज यह खबर आ रही है, बढ़ रहा है बलुटिस्तान के अंदर भी ऐसी है, सिपक को आपर से आपको पता है सिंधी महाजर कॉन्फिक्ट एक परानी चीज़ है, यह जही चीज नहीं है, और मैं आपको यह बता दू कि इंडिया जो है, पहले उसका इंवॉल्मेंट महाजर के साथ ती, अलताफभाई के जरीए, और परानी इंवॉल्मेंट इंडिया की रही है सिंधी नेशलिस मूवमेंट, इंडिया हर जगह पे आपको पंगा लेगा, सपोर्ट करेगा जहां सेंटर के खिलाफ, पाकिस्तान के अंदर कोई रिजेंटमेंट है या कुछ चीज है, इंडिया विल्वेस सपोर्ट है, इस्तमाल करेंगे, इस्तमाल करेंगे, लोग उनके जहां से भी पैसे मिलेंगे, हथियार मिलेंगे, मैं तो लूँगा, मैंने का इंडिया से भी ले लेंगे, कहां लूँगा, मैंने अमरीका से जहां लूँगा, मैंने का मेरी दुश्मनी इधर है, मतलब लोग ऐसे सोचते हैं, जब उनको आप एक कौने में दखेल देते हैं अगर शेतान भी हल्प करता हम उसकी ले लेंगे अब बात ही है कि कराची के legal status को change करना is a problem, यह नहीं, यह इसके साथ ethnic conflict शुरू हो जाएगी वहाँ और उपर से People's Party के बहुत से लोग radical हो जाएगे दूसरी बात ही है के local government किसको देंगे आप, People's Party local government असली local government नहीं होने देगी, ना People's Party करेगी इसको वोट नी पढ़ता कराची में, ना Noon League करेगी इसको वोट नी पढ़ता, federal government बना लेते हैं, अब आई PTI की बारी, PTI ने ठीक ठाक वोट लिया इस दफा, क्योंकि लोग तंग आगे थे MQM से, और लोग तंग आगे थे religious party से, और Noon League को उन्होंने वैसे नहीं देना, वो anti-punjabी, आप ने दे दिया, इमरान खान को hero, ठीक है, पंजाबी है, doesn't matter, semi-punjabी, जो भी आप समझें, PTI को तो मिल गया, federal government भी मिल गयी, इसके बावजूद कराची को कुछ नी हुआ, जो मैं कह रहा था, क्योंकि interior सिंद्यों है, उसने people's party को vote दे दिया, तो ये जो सारे issues है न, ये financial issues भी है, establishment के भी issues है, सियासी जमातों के भी issues है, तो इसलिए मैं नहीं समयता कि ये मसला हाल होगा, एक ही रास्ता है, ये army chief का आना जा से कुछ नी होगा, बाते हैं, ये committee ये मना रहे हैं, कुछ नी होना, बाते हैं, बचारे कराची वाले, ये पानी खतम हो जाएगा, फिर अपनी जिंदगी उसी किसम की बसर शुरू हो जाएगी, फिर बिजली आएगी, बिजली जाएगी, तब आई है, मुझे कोई relief नजर आई है, आगे आई है, और ये बड़ी आएंब बात है, तो फिर रास्ता क्या है, रास्ता एक ही है, वो है एक constitutional amendment, अगर आप समझते हैं कि कराची का कुछ special status होना चाहिए, जिसकी तहत उसको कुछ मिले, और development हो, तो क्या होगा वो special status, कैसे मिलेगा, एक तो आईनी amendment कर सकते हैं, आप आईनी amendment करके कराची को special status दे सकते हैं, NFC award के अंदर उनके लिए पैसे कटे कर सकते हैं, कह सकते हैं, मगर वो constitutional amendment जो है, उसके अंदर इतफाक होना पड़ेगा, consensus के जरी होना पड़ेगा, People's Party को भी खुशी-खुशी मोल डालनी पड़ेगी, लगानी पड़ेगी, आज के अलात में, जबके establishment और PTI दोनों की पिटाई कर रही है, नूनलीक की और People's Party की, ऐसा constitutional amendment पॉसिबल ही नहीं है, यह तो उस constitutional amendment का इसा हो के national consensus हो, जो हमारा social contract है, अवाम का with the constitution, यह अगर उस किसम की चीज हो, जिसके उपर सब का इतफाक हो, खुशी-खुशी हो, तो क् कराची दस साल के अदर कैन बी ग्रेटर सिटी इन दे वर्ल्ड, पिकज़ अब वो टेररिजम भी खतम होगी है, और वो जो हमारे उर्दू स्पीकर्स थे, जिसके उनकी सोच थी, वो भी तबदील हुई है थोड़ी बहुत, और वो समझ गाया, आगी है ना कि यह ऐसे नही अगर ऐसी चीज़ तो नहीं है, तो अगर यह इनका ख्याल है कि जबरदस्ती प्रेजिदेंशल रूल करके, धंकिया दे के, पीपल्स पार्डी को उतार के, गवर्नर्स रूल लगा के, लोकल गवर्मन के निया लॉल आके, यह दो दिन दी खेड़े फिर फारग हो जाएग वो भी हमारी दौा है, कि वो इस मसले से हम निकलें और पाकिस्तान को खुदा अपने हिज़ और अमान में रहे हैं, जी हम बिलकुल रहे हैं, उसकी वज़ा यह है कि बारशे हो रही है पन्जाब में, पानी आ रहा है, हिंदुस्तान ने चनाब वगारा में पानी खोल दिय है, किसी वक्त भी फ्लर्डज आ सकते हैं, अगर कोई और सीरिस किसे भी आट दा सिन बारिश होगी नहीं हो, तो आप कराची को भूल जाएंगे, यहां फ्लर्डिंग फ्लर्डिंग फिर से शुड़े हैं, केपी में अगर आप मनाजर देखें, वो तो उफ, खुदाया, सवाथ, सवाबी, वो तो पूरा फुरी फ्लर्डज सलाब आया हो, अल्ला रहम करे हो, अल्ला रहम करे हो, और हमारी बस यही दुआ है, पाकिस्तान के लिए, आज की प्रोग्रेम में इतना ही, आप अपने आडियो वीडियो सवाल जरूर भेजते रहिएगा, जैसे ही हमार